अधिकान समय के लिए क्रिकेट दूर से रहने की संभाव ना है यहां तक कि भी अगले कम से कम छे माइने साइधी मैंदान पर खेलते हुँ नजर ना आए पहले आईपील साइध कई वड़े टोर्नामेंट से बाहर हो गए है कि दिसंबर को हुए कार अक्सियंड में सब पंद भाई गंबीर रूप से घायल हो गए थे जिसमें उनके घोटने में काफी चोट आई थी इस पीजर क्राइफों के रेपोर्ट की माने तो BCCI ने जो मेडिकल अपडेट दिया है जिसमें कहा गया है कि बेट कीवर बल्लेवात की घोटने के तीन प्रमों के लेकामेंट को चोट पहुची थी जिसमें दो की सरजरी हो चुकी है जबकि तीसरे की सरजरी अप से 6 सबते बाद होगी इनी चीजों को देखते हुए पंद को अगले 6 माने क्रिकट खेलने की समामने नहीं की बरकरार पर है बीसी के चलते रिसब पंद अक्टूबर नॉम्बर में होने वाली आईसेसी क्रिकट बड़ कपसे भी दूर रहेंगे क्योंकि अगर में बापसी भी करते हैं तब भी देर हो चुकी होगी रोड़की में उनके कार एक्सीजेंट हुआ था जिसमें उनके सरीर पर काफी और गोटने में काफी समस्या था जिसका इलाज इस समय मुंबई में दीरुवाई अम्मानी इस्पिताल में चल रहा है अक्टरो द्वारा अभी तक कोई निचिन समस्यीवा नहीं दी गई है कि पंद को प्रेक्शनल रूप से कितना समय लगेगा लेकिन बीसीजी आयो चैन करता हूँ दोनों ने निसकर से निकाला कि बिकटियर बल्याज कम से कम छे माइने के लिए बाहर रहेंगे पंद जो की आकरी बार दिसम्बर को बंगलादेश दोरे पस सीरीज खेले थे उन्हें सिलंगा के खिलाब घरेलू सीरी में आराम दिया गया था